डियर फ्रेंड्स, पहले के समय में बच्चे ज़िद करते थे कि उन्हें कहानी सुननी है और बच्चों को कहानियाँ सुनाई जाती थी। पर आज के समय में ऐसा नहीं है। आज के समय में बच्चे ज़िद करते हैं मोबाइल के लिए, बच्चे ज़िद करते हैं टीवी के लिए। इसके पीछे कहीं ना कहीं हम लोग ज़िम्मेदार हैं। कभी ऐसा लगता है कि नहीं, कोई ख़ास चीज़ तो है नहीं ये कहानी सुनना सुनाना, ये तो सब ओल्ड फैशन हो गया। तो फ्रेंड्स, ऐसा नहीं है। सच बात तो ये है कि जीवन के विकास में जो कहानी होती है उनका विशेष महत्व होता है, कथाएँ होती हैं उनका विशेष महत्व होता है। प्राचीन समय से यही परंपरा रही है। घर में माँ बच्चों को कहानी सुनाती थी, बच्चे बड़े चाव से कहानी सुनते थे। कभी कभी तो बच्चे कहानी सुनने के लिए मचलते भी हैं। माताएँ अच्छी अच्छी कहानी, अच्छी अच्छी कथाएँ बच्चों को सुनाती थी, जिससे उनका ज्ञानवर्धन तो होता ही था, साथ ही साथ उनमें संस्कार भी आते थे। कथा और कहानी कई तरह की होती हैं। कुछ तो काल्पनिक होती हैं जिससे प्राय मनोरंजन होता है, बच्चे उन्हें सुन के हंसते हैं। लेकिन कुछ कथाएँ ऐसी होती हैं जो ऐतिहासिक होती हैं, जो पौराणिक होती हैं और जो सांस्कृतिक होती हैं, जिससे जिससे जीवन में प्रेरणा मिलती है उनके जैसा बनने की, और संस्कार भी बनते हैं। वास्तव में जो कथाएँ होती हैं ना, वो मनुष्य के अंदर के मन को छूती हैं और उनमें चेतना और संस्कारशीलता को विकसित कर देती हैं। इनमें स्वाभाविक एक आकर्षण होता है, जैसे मूवी देख के इंसान उसमें खो जाता है, सीरियल देख के उसमें खो जाता है, उसे पसंद करता है। वैसे ही उस समय कथाओं में होता था, कहानियों में होता था। बाकी सब चीज़ छोड़ दें, अगर आप रामचरितमानस में अर्थ सहित पढ़ेंगे तो चीज़ें हमारी आंखों के सामने होती हुई हमें दिखाई देती हैं और व्यक्ति इन्हें मनोयोग पूर्वक चाव से पढ़ता है। तो जो कथाएँ होती हैं उसका मस्तिष्क पर बहुत गहरा प्रभाव पड़ता है, ये बात हमें भी हमें भी पता है। चाहे बच्चे हों, चाहे बूढ़े हों, चाहे युवा हों, वो सब के सब कथाओं से लाभान्वित होते हैं। तो इसलिए कहानी के महत्व को नकारा नहीं जा सकता। आज के समय में भी वो चीज़ें हो सकती हैं। ना तो कुछ मॉडर्न होता है, ना कुछ परंपरागत होता है। अच्छा इंसान वही है जो पुरानी चीज़ों में से जो अच्छा है उसे ग्रहण करे और जो नई चीज़ों में अच्छा है उसे ग्रहण करे। सब कुछ पुराना भी अच्छा नहीं है और सब कुछ नया भी अच्छा नहीं।